हेलो एफ्रिवन, वेलकम टू नेजर रेसिपी, आज हुआ यो की मेरी फ्रेंड का फोन आया, और बोली मैं दस मिलेट में आ रही हूँ, मुझे ब्रेट प्रकोडा खाना है, मैंने का ओके, जब मैंने फिश खोला तो ब्रेट थी ही नहीं, और इतना टाइम नहीं था कि मार्क अले दो बॉल ग्रेट अलू लिया है, उसमें एक बड़ा चम्मच चॉब्ड प्याज डाला है, अगर आप प्याज नहीं खाते तो स्किप करते हैं, अब इसमें एक छोटे चम्मच कटी हुई हरी मिर्च और ग्रेट किया हुआ अधरक को एड़ किया है, आदा चम्मच धन अनुसार एड़ किया है, और इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मैं इसमें तीन बची हुई रोटी का यूज कर रही हूँ, आप चाहो तो रोटी को कम ज्यादा भी कर सकते हैं, सबसे पहले पहली रोटी में ब्रीन चटनी को अच्छे से स्प्रेट कर देंगे, आप अपने पसंद में सार कोई भी चटनी सॉस का यूज कर सकते हैं, जो आलू का मसाला बनाया था उसको चारो तरफ अच्छे से लगा देंगे, और दूसरी रोटी से इसको कवर कर देंगे, फिर दूसरी रोटी के ऊपर भी सेम घीन चटनी लगाएंगे, और आलू का मसाला ल काटते हैं, आप अपने पसंद अनुसार जैसा चाहें शेप दे सकते हैं, अब एक बेटर बनाएंगे, उसके लिए दो बड़ा चमच बेशन और एक बड़ा चमच चावल का आटा लिया है, एक चोथाई चमच हीन, आभा चमच लाल म्रिच पाउडर, एक चोथाई चमच ह एक चोथाई चमच अजवाइन, इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे, अब इसमें तीन चोथाई कप पानी थोड़ा थोड़ा डाल करके एक गाणा सा घोल बनाएंगे, इसका घोल पकोडों के घोल से थोड़ा सा गाणा बनेगा, और ये परफेक्ट माप है, एक चोथा चमच जिंजर गार्लिक पेस्ट एड़ करेंगे, और अच्छे से मिक्स कर देंगे, वेजन के खोल में भरी हुई रोटी का एक टुकड़ा ले करके, डिप करके, मीडियम फ्लेम में शरूप आई करेंगे, रोटी भी पकी हुई है, उगले आलू है, तो इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, एक से दो मिनिट में ये गोल्डन फ्राई हो जाएगा, वाउ, लीजे तैयार है, बिना ब्रेट का ब्रेट्टो कोड़ा, मेरी फ्रेंड ने इसको चटकारे ले लेके खाया, और उसको गुल्गुल भी पता नहीं चला, ये बिना ब्रेट का बना हुआ है, ब्रेट पकोड़ा, फ्रेंड इसे जरूर ट्राई करें, कोई भी नहीं बता पाएगा, कि इस ब्रेट पकोड़े में ब्रेट नहीं है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगर रेसेपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइब, शेयर और सिस्क्राइब जरूर करें थेंक यू, टेक केर और बाई बाई